Hello traders, welcome back to my channel. चलो देख लेते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी में क्या व्यूज बन रहे और कल कौन से स्टॉक्स हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो कि निफ्टी का चार्ट लगा हुआ है और हमने यहाँ पर बहुत सारे फिबोनाची के लेवल्स ऑलरेडी डिस्कस किए हुए हैं। अगर आपने कल का analysis का वीडियो देखा होगा तो यहाँ पर हमने ये सारे जो लेवल्स आपको दिख रहे हैं हमने कल के analysis वीडियो में डिस्कस किए हुए थे। सिंपल ये सारे फिबोनाची रेशोज है और अगर आपने कल का analysis वीडियो नहीं देखा होगा तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि वो वीडियो देखिए क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और उसी लेवल के बेसिस पर आगे आने वाले दो तीन दिन में हम यहाँ पर ट्रेड्स लेने वाले हैं। तो सिंपल हमने यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जोन यहाँ पर डिस्कस किया हुआ था 18,900 से लेके 18,950 का ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन होने वाला है। सिमिलरली हमने ये दो लेवल्स यहाँ पर डिस्कस किए हुए थे और आज हमने क्या देखा, एक लेवल जो 18,834 का लेवल है, प्राइस इसके ऊपर ओपन हुआ। तो हमने यहाँ पर डिस्कस क्या किया हुआ था कि अगर प्राइस इस लेवल के ऊपर ओपन होता है तो सिंपल मैं यहाँ पर एक पुल बैक देखना चाहूंगा। अगर कोई भी बुलिश कैंडल यहाँ पर बनती है तो बुलिश कैंडल के साथ में यहाँ पर से मैं लॉन्ग जाना चाहूंगा। अभी यहाँ पर जब भी पुल बैक आया मेरे मन में क्या चल रहा था कि अगर आप यहाँ पर देखोगे यहाँ पर हमने ऑलरेडी एक बुल रैली देखी हुई है और इसी वजह से मैं डायरेक्टली यहाँ पर जैसे यहाँ पर पुल बैक आया मैं डायरेक्टली यहाँ पर एक बड़ा मूव या फिर एक बहुत ही अच्छा मोमेंटम के साथ में अपसाइड में रैली एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था क्योंकि वो प्रीवियस डे हो चुकी थी। एक प्राइस क्या कर सकता है कि एक यहीं पर कंसोलिडेट कर सकता है। मेरा व्यू क्या है, यहाँ पर से बुलिश है बट यहाँ पर एक्सपायरी भी थी प्लस यहाँ पर से ये बुलिश रैली हो भी चुकी थी। इसी वजह से मैं क्या एक्सपेक्ट कर रहा था कि प्राइस 18,834 पर एटलीस्ट सपोर्ट लेके दिन भर यहीं पर कंसोलिडेट करेगी। यस, यहाँ पर से मैं बुल तो रैली एक्सपेक्ट नहीं कर रहा बट यहाँ पर मैं क्या एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि प्राइस यहीं पर कंसोलिडेट करेगी, हमारे फिबोनाची लेवल का सपोर्ट लेगी। इसी वजह से यहाँ पर मैंने कॉल को बाय नहीं किया, मैंने 18,800 के पुट को शॉर्ट किया, ये मान के कि प्राइस यहीं पर कंसोलिडेट करेगी, मुझे यहाँ पर प्रीमियम डिके हो जाएगा, यहाँ पर प्रीमियम जीरो हो जाएगा और अच्छा खासा मुझे यहाँ पर प्रॉफिट बनेगा। बट वैसा नहीं हुआ, मैंने जस्ट यहाँ पर नीचे अपना स्टॉप लॉस रखा था जो कि स्टॉप लॉस यहाँ पर हिट हुआ और प्राइस दिन भर यहीं पर वोलेटिलिटी दिखाती रही। अभी अगर आप सिंपल देखोगे तो प्राइस ने जब यहाँ पर सेलिंग रैली आई, प्राइस ने यहाँ पर रिट्रेसमेंट लिया और हमारे लेवल का बहुत ही अच्छे से रिस्पेक्ट करके यहीं पर से रिएक्ट होके नीचे गिरी। इसका मतलब ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है और प्राइस यहाँ पर रिस्पेक्ट भी कर रहा है। अभी सिंपल अगर आप मुझे पूछोगे तो यस, यहाँ पर मेरा स्टॉप लॉस गया, मेरे लिए लॉस डे था। अभी कल हम यहाँ पर किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, सो सिंपल मैं आपको दो ही लेवल्स यहाँ पर से बताना चाहूंगा।
जिस लेवल के रिस्पेक्टिवली हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। सिंपल हमें फाइव मिनट टाइम फ्रेम में जाना है और आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा हॉरिजॉन्टल लेवल है, जहाँ पर से आज यहाँ पर हमने सेलिंग देखी थी। तो 18,850 का वो लेवल है और सिमिलरली यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट भी है, सपोर्ट भी बोल सकते हैं या फिर इंपॉर्टेंट लेवल भी बोल सकते हैं। आप ये दो लेवल्स देख सकते हो कि प्राइस ने यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया था, सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया, रेजिस्टेंस लिया, सपोर्ट लिया और फिर लास्ट में प्राइस ने यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया। इसी वजह से ये एक इंपॉर्टेंट लेवल होने वाला है। इसी वजह से अगर प्राइस यहाँ पर कल कोई पुल बैक दिखाता है, रेंज में ओपन होकर या फिर छोटा सा गैप अप ओपन दिखाकर यहाँ पर पुल बैक दिखता है, देन श्योरली यहाँ पर कोई निगेटिव कैंडल देखकर मैं शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी लेना चाहूंगा। अभी यहाँ पर मैं ये 18,834 के लेवल पे कोई ट्रेड्स नहीं लूंगा क्योंकि इसके आसपास अभी एक स्ट्रक्चर बन चुका है और वही स्ट्रक्चर के दो लेवल्स मैंने आपको यहाँ पर बता दिए। इसी वजह से अगर मुझे लॉन्ग भी जाना है तो मैं क्या करूंगा, सिंपल ये रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट देखूंगा, देन पुल बैक देखूंगा और यहाँ पर से हम यहाँ पर बाइंग कर सकते हैं। यही सिंपल मेरा प्लान होने वाला है, इस लेवल के नीचे सेलिंग और इस लेवल के ऊपर बाइंग। अगर आपको टारगेट चाहिए तो लॉन्ग साइड में आपको पता है 18,890 या फिर 18,900 के टारगेट्स हम रख सकते हैं और 18,900 के ऊपर जब प्राइस जाने लगेगी हमें सिंपल यहाँ पर प्राइस एक्शन को ऑब्जर्व करना है। अगर कोई बियरिश प्राइस एक्शन दिख रहा है देन श्योरली हम यहाँ पर से शॉर्टिंग की पोजीशंस ले सकते हैं। सिमिलरली अगर प्राइस यहीं पर से नीचे गिरना लगता है तो ये जो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि प्राइस ने सपोर्ट लिया था ये हमारे लिए फर्स्ट टारगेट रहेगा। अगर प्राइस यहाँ पर से भी ब्रेकडाउन कर देते तो नेक्स्ट जो हमारा फिबोनाची का लेवल है 18,734, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा। इसी वजह से ये सेकेंड टारगेट हमारे लिए होने वाला है। इतना ही क्लियर analysis है निफ्टी में। होप आपको यहाँ पर से पूरा क्लियर हो चुका होगा। अभी बात कर लेते हैं बैंक निफ्टी के ऊपर। बैंक निफ्टी में मुझे कोई भी ट्रेड नहीं मिला क्योंकि हमने यहाँ पर एक जोन डिस्कस करके रखा है। हमने यहाँ पर क्या डिस्कस किया है कि प्राइस अपने एक इंपॉर्टेंट प्रॉफिट बुकिंग लेवल पे आ चुकी थी, या फिर हम कह सकते हैं कि यहाँ पर से हम काइंड ऑफ कंसोलिडेशन या फिर रिट्रेसमेंट एक्सपेक्ट कर रहे थे। ये एक इंपॉर्टेंट फिबोनाची का लेवल है, यहाँ पर आ चुकी थी और प्राइस यहाँ पर एक जोन बना चुकी थी। यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन भी थी जिसका प्राइस ने यहाँ पर फेक ब्रेकडाउन भी कर चुका था। और फिर से मैं बोला था कि अगर प्राइस यहाँ पर से कल भी ब्रेकडाउन कर रहा है फिर भी हमें शॉर्ट नहीं करना है। जिन जिन लोगों ने यहाँ पर शॉर्ट की एंट्री ली होगी, I am damn sure कि यहाँ पर से आप फंसे होगे, यहाँ पर ट्रैप हो चुके होगे, क्योंकि प्राइस जब जोन बनाता है सिंपल हमें क्या करना होता है, उसका रेजिस्टेंस मार्क करना है, उसका सपोर्ट मार्क करना है। हमारा यहाँ पर से प्लान क्या बन रहा था कि अगर प्राइस इस जोन के ऊपर ओपन होता है तो सिंपल हम यहाँ पर पुल बैक का वेट करेंगे। यहाँ पर अगर कोई बुलिश कैंडल बनती है देन हम यहाँ पर से बाय करेंगे। यहाँ पर कोई बुलिश कैंडल ही नहीं बनी, प्राइस यहाँ पर नीचे गया, देन प्राइस यहाँ पर ऊपर गया और प्राइस यहीं पर वोलेटिलिटी दिखाता रहा। तो मेरे लिए तो यहाँ पर बैंक निफ्टी में कोई ट्रेड नहीं बना। अभी मुझे अगर सेलिंग करनी है, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, मैं 42,883 के नीचे ही करूंगा, इसी के नीचे मैं शॉर्ट के ट्रेड्स लेना चाहूंगा, अदरवाइज मैं यहाँ पर इंटरेस्टेड नहीं रहूंगा।
अगर मुझे लॉन्ग जाना है तो थोड़ा सा अभी हम यहाँ पर प्लान में हमारे चेंज करेंगे। अभी इस लेवल पे हम यहाँ पर लॉन्ग नहीं जाने वाले। यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा हॉरिजॉन्टल लेवल है, वो आपके साथ में शेयर करना चाहता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हो ये लेवल क्या कर रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस ने यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया हुआ था, प्राइस ने यहाँ पर सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया और प्राइस ने आज यहाँ पर दो बार रेजिस्टेंस लिया। सिंपल 43,333 का ये लेवल है। अगर प्राइस इस लेवल के कर ऊपर निकल जा रहा है तो इस लेवल के ऊपर ही मैं बाइंग करना चाहूंगा, इसी के ऊपर एक बहुत ही अच्छे ट्रेड्स बनेंगे। अदरवाइज अगर प्राइस फिर से नीचे ये कंसोलिडेशन जोन में आ रहा है तो यहाँ पर मैं इंटरेस्टेड नहीं रहूंगा। यही मेरे लिए बाइंग का ट्रेड होने वाला है। और सेलिंग मैंने आपको बता दिया इस लेवल के नीचे ही करने वाले, और यही सिंपल मेरा बैंक निफ्टी का analysis बनने वाला है, ठीक है। और, और एक मैं बात आपको यहाँ पर क्लियर करना चाहता हूँ कि जब भी अभी यहाँ पर मैं हर बार ये आपको बताऊँ ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं है, जो भी रेगुलर व्यूअर्स है आपको पता है कि यहाँ पर से एक प्राइस ने एक रिट्रेसमेंट लिया, यहाँ पर ये, अ, पुल बैक लिया, देन प्राइस फिर से ये एक्सटेंशन कर रहा है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लेते, एकदम टॉप से लेके बॉटम तक लगा देते, और ये जो लेवल है आप यहाँ पर देख सकते हो कि आज यहाँ पर 1.272 पर ही प्राइस ने रिजेक्शन लिया और यहाँ पर से प्राइस नीचे आता रहा। तो ये हर बार मैं आपके साथ में रेशो शेयर करूँ ना करूँ, बट आपको ये ड्रॉ करने अभी आ जाने चाहिए चार्ट के ऊपर, और ये लेवल्स बहुत ही अच्छे से काम भी करते हैं। तो फिर से अगर प्राइस यहाँ पर से ब्रेकआउट कर रहा है तो फर्स्ट टारगेट हमारा 1.272 का रहेगा। आप यहाँ पर 100% क्वांटिटी भी बुक कर सकते हो, अच्छा टारगेट आपको यहाँ पर मिलेगा। अगर ये ब्रेकआउट कर, कर रहा है और अगर आप न्यू ट्रेड लेना चाहते हो तो नेक्स्ट आपके लिए टारगेट क्या रहेगा 1.618 का, जो कि 43,700 का लेवल, ठीक है। तो सिंपल analysis है। अभी यहाँ पर से स्टॉक्स की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहला स्टॉक है आरबीएल बैंक। आरबीएल बैंक मैंने आज टेलीग्राम पे भी शेयर किया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल पर है। थोड़ा सा टू डे के टाइम फ्रेम में चलेंगे क्योंकि वन डे के टाइम फ्रेम में इतना चार्ट यहाँ पर क्लियर नहीं दिख रहा है। टू डे के टाइम फ्रेम में अगर आप यहाँ पर देखोगे तो ये अपने इंपॉर्टेंट हॉरिजॉन्टल लेवल पर भी है और ट्रेंड लाइन के लेवल पर भी है। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो प्राइस यहाँ पर रेजिस्टेंस ले रहा था, देन प्राइस यहाँ पर सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया, ब्रेकडाउन एंड रीटेस्ट किया, अभी प्राइस फिर से इस लेवल पे आ रहा है। सिमिलरली यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन भी है जहां पर प्राइस रिजेक्शन ले रही थी, रिजेक्शन ले रही थी और फिर से प्राइस इसी लेवल पे आ चुकी है। और इसी वजह से अगर हम थोड़ा सा स्ट्रक्चर को देखें, स्ट्रक्चर को स्टडी करें तो हमने क्या देखा, हमने एक इंपल्स मूव देखी, देन रिट्रेसमेंट देखा, अगेन एक इंपल्स मूव देखी। तो आप यहाँ पर से क्या एक्सपेक्ट करते हैं? मैं तो थोड़ा सा यहाँ पर से प्रॉफिट बुकिंग एक्सपेक्ट करता हूँ। यस, अगर ये ब्रेकआउट कर देगी तो हम यहाँ पर से स्विंग के लॉन्ग ट्रेड्स लेने ही वाले, बट थोड़ा सा दो तीन दिनों के लिए एटलीस्ट यहाँ पर एक प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, जो कि आनी भी चाहिए क्योंकि एक इंपल्स मूव देन रिट्रेसमेंट हो सकता है। फिर भी हम यहाँ पर शॉर्ट साइड में कंफर्मेशन के साथ में यहाँ पर ट्रेड करने वाले।
और अगर हम यहाँ पर आएंगे तो ये हमारे ट्रेंड लाइन का लेवल है, ये हॉरिजॉन्टल लाइन का लेवल है। और अगर आप यहाँ पर देखोगे तो प्राइस यहाँ पर kind of rising wedge pattern बना रहा था, जिसका आज यहाँ पर ब्रेकडाउन हो चुका है। सिंपल, हमने यहाँ पर तीन चार कंफर्मेशन ले लिए और एक कंफर्मेशन आपको लिए यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। हमें ये जो यहाँ पर सपोर्ट वाली लाइन है वो सिंपल यहाँ पर मार्क करनी है। अभी अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर राइजिंग वेज भी बन रहा है, इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस पर भी है और प्राइस यहाँ पर डबल टॉप पैटर्न बना रहा है। अगर ये नेकलाइन का ब्रेकडाउन यहाँ पर से हो रहा है तो एक बहुत ही श्योर ट्रेड यहाँ पर डाउन साइड में बन सकता है। One is to two, one is to three, one is to four तक के टारगेट्स यहाँ पर हिट हो सकते हैं। बहुत ही सिंपल ट्रेड है और डेली टाइम फ्रेम में ये यहाँ पर इनसाइड बार कैंडलस्टिक पैटर्न बना रहा है। इसका मतलब ब्रेकआउट तो जरूर यहाँ पर से होने वाला है। अगर ये डाउन साइड में होता है तो हम यहाँ पर से शॉर्टिंग के ट्रेड्स ले सकते हैं। अगर 155 के ऊपर निकलता है देन श्योरली हम यहाँ पर से बाइंग के ट्रेड्स ले सकते हैं और स्विंग में भी बहुत ही अच्छी बाइंग हो सकती है। बट ओवरऑल पैटर्न बोल रहा है कि नीचे आ सकता है। देन अगर ये नेक लाइन ब्रेकडाउन कर रहा है तो जरूर मैं यहाँ पर से शॉर्ट करना चाहूंगा। अभी नेक्स्ट जो स्टॉक है वो है आईसीआईसीआई बैंक। आईसीआईसीआई बैंक थोड़ा सा अगर हम डेली टाइम फ्रेम में देखेंगे तो हमने ये स्ट्रक्चर ऑलरेडी डिफाइन किया हुआ था कि प्राइस यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस पर है और प्राइस आज यहाँ पर से रिजेक्ट हुआ और बियरिश इंगुल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न यहाँ पर से बन रहा है और यही मोमेंटम डाउन साइड में कंटिन्यू हो सकता है। अगर हम थोड़ा सा यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में देखेंगे तो सिंपल आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस यहाँ पर एक डबल टॉप पैटर्न बना रहा है। अभी हम ये नेकलाइन भी ड्रॉ करने वाले और आज के दिन का लो भी यहाँ पर से ड्रॉ करने वाले। जहां पर भी हमें पुल बैक मिलेगा हम पुल बैक देख के शॉर्ट कर सकते हैं। सिर्फ हमें यहाँ पर पुल बैक पे एक निगेटिव कैंडल ढूंढनी है। अगर निगेटिव कैंडल मिलती है देन श्योरली हम यहाँ पर से शॉर्टिंग के ट्रेड्स ले सकते हैं। ठीक है, तो यही पूरी पूरी analysis बन रही है। होप आपको ये पूरा analysis वीडियो समझ में आ गया होगा, पसंद आ गया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ trading के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.